नमस्कार, मैं हूं मनोज मनु, एडिटर च्वाइस में आपका स्वागत है। हम बात आज दिल्ली की करेंगे। बात इसलिए दिल्ली की करेंगे क्योंकि दिल्ली का चुनाव कल है और कल सबसे बड़ी बात है कि सुबह से लेकर शाम तक हर व्यक्ति लाइन में लगा होगा क्योंकि उसे दिल्ली की सरकार के लिए मतदान करना है। मतदान इसलिए जरूरी है क्योंकि आप अगर अपनी सरकार चुनना चाहते हैं, अगर आप एक बेहतर लोकतंत्र चाहते हैं तो आपको मतदान करना है। इसलिए समय न्यूज नेटवर्क भी ये अपील कर रहा है कि मतदान जरूर कीजिए। लेकिन सबसे बड़ा सवाल है कि दिल्ली की जनता आखिर क्या देखकर मतदान करेगी? क्या वो विकास की योजना देखकर मतदान करेगी या फिर वो लोगों के चेहरे देखकर मतदान करेगी या हाल ही में अभी गोली और बोली का जो कॉम्बिनेशन हुआ है उसे देखकर मतदान करेगी? तमाम ऐसे मुद्दे हैं जो दिल्ली विधानसभा चुनाव में हमने देखे और आपने देखे और उन्हें देखकर हर कोई एक बार बहुत गौर से सोच रहा है कि आखिर ये हो क्या रहा है। लेकिन इन सब के बीच उनके पास मौका है कि वो अपनी सियासत को चुनेंगे, वो अपनी सरकार को चुनेंगे और अपने नेता को भी चुनेंगे। इसलिए विस्तार पर हम चर्चा करेंगे, समझने की कोशिश करेंगे। लेकिन दिल्ली में कल मतदान होगा। मतदान से पहले मुख्यमंत्री केजरीवाल ने कनॉट प्लेस स्थित हनुमान मंदिर पर जाकर पूजा अर्चना की। आपको याद होगा कि जब उनसे सवाल पूछा गया, हिंदुत्व को लेकर उनके ऊपर कटाक्ष किया गया, तो उन्होंने हनुमान चालीसा की कुछ पंक्तियां भी पढ़कर सुनाई और जवाब दिया बीजेपी के नेताओं को। तो उसी कड़ी में वो हनुमान मंदिर पहुंचे, वहां पर उन्होंने पूजा अर्चना की और ऐसी ही स्थिति देखने को मिली भारतीय जनता पार्टी के नेताओं के साथ। दिल्ली के बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष मनोज तिवारी भी मंदिर पहुंचे, वहां जाकर उन्होंने कालकाजी मंदिर में पूजा अर्चना की है। आम आदमी पार्टी के नेता केजरीवाल ने दिल्ली में धुआंधार प्रचार किया, तो वहीं मनोज तिवारी ने भी अपनी पार्टी के आला नेताओं के साथ मिलकर जमकर रैलियां निकाली। लेकिन आज की रात सबसे महत्वपूर्ण है क्योंकि आज की रात प्रत्याशी, तमाम वो नेता जिन्होंने इस चुनाव को अपनी प्रतिष्ठा का प्रश्न बना लिया है, उन्हें नींद नहीं आ पाएगी क्योंकि दिल्ली की जनता अपनी सत्ता, अपनी सरकार, अपना नेता चुनने जा रही है। दिल्ली की 70 विधानसभा सीटों के लिए कल सुबह आठ बजे से वोटिंग शुरू होगी। दो हज़ार छह सौ नवासी मतदान स्थलों पर तेरह हज़ार सात सौ पचास मतदान केंद्र बनाए गए हैं, जहां दिल्ली के एक करोड़ छियालीस लाख बयानवे हजार एक सौ छत्तीस वोटर मतदान करेंगे। इनमें अस्सी लाख पचपन माफ कीजिए, इनमें अस्सी लाख पचपन हजार पुरुष और छियासठ लाख पैंतीस हजार महिला वोटर हैं। हर विधानसभा क्षेत्र में एक मॉडल मतदान केंद्र बनाया गया है। मतदान के दौरान पोलिंग स्टेशन पर मोबाइल फोन के लिए लॉकर सुविधा दी जा रही है। चुनाव प्रक्रिया संपन्न कराने के लिए नब्बे हजार कर्मचारियों की तैनाती की गई है। इस चुनाव में आम आदमी पार्टी ने सभी सत्तर, बीजेपी ने सड़सठ, कांग्रेस ने छियासठ सीटों पर अपने उम्मीदवार उतारे हैं। बीजेपी ने तीन सीटें अपने सहयोगी दलों को दी हैं, जिनमें दो जेडीयू और एक लोक जनशक्ति पार्टी के पास है। इस चुनाव में कुल छह सौ बहत्तर उम्मीदवार मैदान में हैं, जिनमें एक सौ तैंतीस के खिलाफ क्रिमिनल केसेस दर्ज हैं। नतीजों का ऐलान 11 फरवरी को होगा और 11 फरवरी को पता चल जाएगा कि दिल्ली का मुख्यमंत्री कौन होगा। दिल्ली चुनाव प्रचार अभियान शुरू विकास से हुआ, लेकिन खत्म Shaheen Bagh पर हुआ है। 6 जनवरी को दिल्ली चुनाव का ऐलान होने से के बाद सभी राजनीतिक दलों ने प्रचार अभियान का बिगुल फूंक दिया। एक महीने तक चले चुनाव प्रचार के दौरान आम आदमी पार्टी और बीजेपी में शहमात का खेल चलता रहा। कहने को तो कांग्रेस भी मुकाबले में खड़ी थी, लेकिन वो दूर खड़ी है। इन दोनों पार्टियों की कुश्ती को देखती रही है। प्रचार का आगाज विकास कार्यों से शुरू हुआ। आम आदमी पार्टी ने स्कूलों में विकास की तस्वीर दिखानी चाहिए, लेकिन बीजेपी Shaheen Bagh उठा लाई। साथ ही जामिया हिंसा, मुफ्त सुविधाओं की चुनावी घोषणा, मुख्यमंत्री का चेहरा, देशभक्त बना टुकड़े टुकड़े गैंग, केजरीवाल के पांच साल का काम, CAA का झुग्गी बस्ती, इसके साथ साथ शीला वाली दिल्ली और पूर्वांचली वोटरों के मुद्दे पर चुनाव प्रचार के दौरान गूंजते रहे। लेकिन इस बीच एक और खबर आई कल रात को, जब उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया के ओएसडी को सीबीआई रिश्वत लेते पकड़ लिया। अब खेल शुरू होता है। डरे हुए अरविंद केजरीवाल ने ट्वीट किया कि मुझे कई लोगों के फोन आ रहे हैं कि वो लोग पैसा बांटेंगे, षड्यंत्र करेंगे। मेरी सबसे अपील है कि सत्य आपके साथ है। आपने पांच साल पुण्य कमाए हैं, दुआएं और आशीर्वाद कमाया है। पिछले कुछ दिनों में इन्होंने कितने षड्यंत्र किए हैं, सब फेल हो गए। प्रभु पर भरोसा रखो और सभी पवित्र शक्तियां आपके साथ हैं। अब इसे क्या कहें, किस रूप में देखें, तमाम तरह की चीजें, लेकिन कल दिल्ली का परिणाम के लिए वोट डाले जाएंगे। अनिल चमड़िया वरिष्ठ पत्रकार हमारे साथ मौजूद होंगे, हम उनसे समझने की कोशिश करेंगे। सिद्धार्थ मिश्रा भी वरिष्ठ पत्रकार गाजियाबाद से हमारे साथ मौजूद होंगे, उनसे हम समझेंगे। सबसे पहले बात करेंगे अनिल साहब से। अनिल साहब, पूरा देश दिल्ली को देखता है। दिल्ली को इसलिए देखता है क्योंकि देश के नीति निर्धारक यहां पर बैठते हैं और देश किस लकीर पर चलेगा, किस लाइन पर चलेगा, वो दिल्ली में तय होता है। और दिल्ली में देश का प्रधानमंत्री जो कहता है, देश उसी विकास, उसी पथ पर आगे बढ़ता है। कोई भी राजनीतिक बयान, राजनीतिक हवा यहां से तय होती है। बावजूद उसके इस विधानसभा चुनाव में ऐसी बहुत सी लाइन हैं, ऐसे बहुत से बयान हैं, ऐसे बहुत से शब्द हैं और बहुत से भाषण हैं जो यहां तय हुए हैं, जो आने वाले समय में देश की राजनीति को तय करेंगे और दिशा दिशा भी देंगे। अब मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि क्या वाकई गोली और बोली का जो कॉम्बिनेशन इस विधानसभा चुनाव में हुआ है, वो क्या कल मतदाताओं के जहन पर असर डालेगा?
देखिए, दिल्ली विधानसभा के चुनाव में जो ये नया तजुर्बा हो रहा है, पहले ऐसा विधानसभा के चुनाव में कभी नहीं दिखाई दिया। एक नए तरह के तजुर्बे से दिल्ली के एक करोड़ तैतीस लाख जो मतदाता हैं वो गुजर रहे हैं। अब सवाल यह है कि जो गोली की बात क्यों जरूरत पड़ी, गोली की जरूरत क्यों पड़ रही है?
हम्म।
क्या गोली की जरूरत इसलिए पड़ रही है कि जो जिन मुद्दों पर विधानसभा का चुनाव लड़ा जाना था,
हम्म।
हम लोगों को समझने की जरूरत है कि राजनीतिक जो राजनीति में जो आर्थिक सामाजिक जो मुद्दे होते हैं वो महत्वपूर्ण होते हैं। देश की दिशा उसी से तय होती है, समाज उसी से बनता है। लेकिन यदि मान लीजिए कि देश को बनाने के, समाज को और ज्यादा विकसित करने और निर्मित करने के जो कार्यक्रम हैं, अगर आप उनको भावनात्मक रूप में उनको उग्र करने की कोशिश करते हैं तो जाहिर सी बात है कि इससे समाज और देश तो नहीं बनता है। और लेकिन इससे प्रभावित होते हैं मतदाता, इसमें दो राय नहीं है, प्रभावित होते हैं तभी लोग ज्यादा से ज्यादा उत्तेजित करने वाले नारे लगाने की कोशिश करते हैं, भड़काने की कोशिश करते हैं, दंगा करवाने की कोशिश करते हैं। तो ये सारी कोशिशें चुनाव के पहले कोई नई बात यहाँ नहीं है, पहले भी लगातार होती रही है और इस बार भी हो रही है। लेकिन जो मैंने मेट्रो में
जी।
का इस्तेमाल नहीं करता, मैं बसों बस में मेट्रो में आता जाता हूं, यहां तक कि ग्रामीण सेवा है उसमें भी आता जाता हूं, ई रिक्शा पर भी बैठता हूं। लेकिन मैं आपको बताऊं कि 6 जनवरी के बाद से मुझे एक भी व्यक्ति, एक या दो व्यक्ति शायद मिले हैं, एक या दो व्यक्ति मिले थे, हाँ एक व्यक्ति अभी 3-4 दिन पहले मुझे मिले थे। एक व्यक्ति के अलावा कोई ऐसा नहीं मिला जो ये गोली की बात जो की जा रही है उसके समर्थन में हो। जिससे भी मैंने बात की उन्होंने बिजली की बिजली की बात, पानी की बात, मोहल्ला क्लिनिक की बात, यानी स्वास्थ्य की बात, स्कूलों की बात जरूर की। कुछ शिकायतें थी इसमें, कुछ शिकायतें थी, कुछ शिकायतें ऑटो वाले की भी थी। एक तो मुझे ऑटो वाला भी पी, पीरागढ़ी से जब मैं आ रहा था अपने घर पर, तो एक ऑटो वाला, बहुत सारी शिकायतें थी अरविंद केजरीवाल की सरकार के साथ, लेकिन उसके बावजूद वो कह रहा था कि वोट तो मैं अरविंद केजरीवाल को ही दूंगा। तो मैं ये कह रहा हूं कि ये जो पूरा मतदाता है, ये जो पूरा प्रचार चला है, उसमें ये फंसा हुआ है और उससे वो निकलने की जद्दोजहद कर रहा है।
ये बड़ा सवाल है। सिद्धार्थ जी, सिद्धार्थ हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे हम पूछेंगे।
लेकिन मुझे
सिद्धार्थ, मैं आपसे ये पूछना चाहता हूं कि एक Shaheen Bagh को देश में मॉडल बनाने की कोशिश की गई और सबसे बड़ा बात है कि दिल्ली विधानसभा का चुनाव इसलिए भी महत्वपूर्ण हो जाता है, उसका परिणाम इसलिए भी महत्वपूर्ण हो जाता है क्योंकि हर राजनीतिक पार्टी, बहुत सारी राजनीतिक पार्टी, बहुत सारे राजनेता इसे देख रहे हैं और जिसका भी मॉडल, चाहे वो उसका हो या फिर इसका हो, जिसका मॉडल सफल होगा उसका मॉडल फिर आगे बिकेगा, उसका मॉडल फिर आगे चलेगा। इसलिए आप मानते हैं कि इस विधानसभा चुनाव में Shaheen Bagh सफल होता है या फिर इस विधानसभा चुनाव में जो मूलभूत मुद्दे हैं, जो आम आदमी की बेसिक परेशानियां, चाहे वो बिजली हो, पानी हो, सड़क हो, स्वास्थ्य हो, शिक्षा हो या फिर बेरोजगार हो या फिर रोजगार हो, उन पर फोकस होगा।
देखिए, जो अभी 11 तारीख को रिजल्ट आ जाएगा और सबसे बड़ी दुर्दशा की बात ये होगी कि 11 तारीख के रिजल्ट आने के बाद हम ये डिस्कस कर रहे होंगे यहाँ के न्यूज़ चैनल्स कि Shaheen Bagh का एजिटेशन चलेगा नहीं चलेगा, इसको उठा दिया जाएगा, पटक दिया जाएगा, क्या किया जाएगा, नंबर एक।
जी,
और नंबर दो, दूसरी तरफ जो आप बिजली पानी की बातें कर रहे हैं, अब ये बात चलेगी कि विंटर्स अब ख़त्म हुए, समर्स आने वाला है, एसी चलेगी, तो क्या ये जो सब्सिडी पावर पे 31 मार्च तक दी है अरविंद केजरीवाल ने, ये मिलेगी या नहीं मिलेगी? कोई इस पे चर्चा नहीं करेगा कि दिल्ली जो गैस चैम्बर बन जाती है नवंबर महीने में, उसके लिए कोई उपाय किए जा रहे हैं या नहीं किए जा रहे हैं। दिल्ली में जो डीटीसी की बसें का जो ऑगमेंटेशन नहीं हुआ फ्लीट का पिछले पाँच साल सात साल से, उसके बारे में कोई चर्चा नहीं होगी। दिल्ली में जो झगड़ा है सेंटर का, स्टेट का और नीचे एमसीडी का, उस पर कोई बात नहीं होगी। हम यहाँ न्यूज़ चैनल से डिस्कस कुछ और ही मुद्दों पे कर रहे होंगे।
जी।
हैविंग सेड that, मैं ये कहना चाहता हूँ कि अरविंद केजरीवाल का जो परफॉर्मेंस का जो मापदंड था, जो उन्होंने बहुत इंटेलिजेंट कैंपेन रन किया है और कितना उसका इम्पैक्ट होता है ये तो रिजल्ट बताएगा। जो जो लास्ट समर्स में लोकसभा चुनाव हुए उसमें उनका vote share all time low 18 percent पे आ गया था और उसके बाद उन्होंने रियलाइज़ किया कि जो कन्फ्रंटेशन की राजनीति है और जो धरना की राजनीति रही उनकी पिछले साढ़े चार साल की, उससे काम चलने वाला नहीं है और उन्होंने एक कामकाजी सरकार के रूप में एक स्वरूप देना शुरू किया अपनी पार्टी का। और जो ये सारे आपने देखे होंगे अखबारों के जो पेजेस थे उनके पूरे पूरे एड से पटे पड़े थे जिसके अंदर उन्होंने तरह तरह के अपने काम गिनाए और इसको कॉम्प्लीमेंट किया वो एक पावर और वाटर का एक पैक, एक बड़ा इंटेलिजेंट पैकेज ला करके, जो कि उन्होंने इसको आ, लोगों को, अब लोग तो ये तो कहेंगे नहीं कि हम मुफ्तखोरी बड़ा अच्छा लग रहा है, लोग ये कर रहे थे, वो डेवलपमेंट हो रहा है।
जी, हम्म।
लेकिन बात ये थी कि लोगों को मुफ्तखोरी रास आ रही है और वो उसके ऊपर उसको उनको एक एक ट्रैक्शन मिला लोगों के साथ, और बीजेपी ने इस बात को रियलाइज किया और उनको इसको सोचा कि अगर इस पर वो मुद्दा बनाएंगे, अगर इस पे वो चुनाव का कैंपेन लड़ेंगे तो वो आम आदमी पार्टी के साथ ठहर नहीं पाएंगे।
जी। हम्म। जी।
और हम और जो ये जो left of the centre forces जो कि सपोर्ट कर रही थी Shaheen Bagh को एक दूसरे इशू पर कॉर्नर करने के लिए बीजेपी को, वो बीजेपी के लिए एक ऑक्सीजन के रूप में काम कर गया।
हम्म। हम्म।
और वो बीजेपी ने उस, उस उसको इस्तेमाल करते हुए अपने कैंपेन में एक मुद्दे को ला करके उसमें उसने प्राण फूंक दिए, वरना बीजेपी का कैंपेन उठ नहीं पाता।
हम्म।
लेकिन Shaheen Bagh के मुद्दे के कारण उनका कैंपेन उठ गया और जो उनका स्टाइल है और जो उनकी नैरेटिव्स है वो काम कर रही हैं।
हम्म। हम्म।
कितना मोबिलाइज कर पाती हैं, पोलराइज कर पाती हैं, कितने समर्थक जुटा पाती हैं, ये समय बताएगा, वक्त बताएगा।
ये वक्त बताएगा, ये समय बताएगा और 11 तारीख को इसका पता चलेगा।
ग्यारह तारीख का।
अनिल साहब, एक चीज और है जिसके बारे में जिक्र किया जा रहा है, क्योंकि जब इंटरव्यू हुए अरविंद केजरीवाल के, उनके सवाल जवाब पूछे गए, मैंने भी उनसे इंटरव्यू किया, तो वो बड़ी ईमानदारी के साथ और फोकस्ड होकर इस बात का जिक्र कर रहे थे कि मैं हिंदू हूं और मैं भी पूजा करता हूं, मैं भी हनुमान चालीसा पढ़ता हूं, और बड़ा वजन दिया उन्होंने इस बयान पर। यानी कि बीजेपी कहीं ना कहीं जो चीज सामने लाना चाहती थी और उस पार्टी को जिस दबाव में लेना चाह रही थी, अरविंद केजरीवाल और उनकी पार्टी आई कि आपको ये बोलना पड़ा कि मैं हिंदू हूं, आपको ये बोलना पड़ा कि मैं राम भक्त हूं, आपको बोलना पड़ा कि मैं भी पूजा करता हूं, तो आप मंदिर भी चले गए। हमने देखा कि वो मंदिर गए। चूंकि आप सांप्रदायिक सद्भाव की राजनीति करते हैं तो मंदिर जाते हैं तो मस्जिद भी जाना चाहिए।
मैं ये कह रहा हूं कि देखिए, यही भारतीय राजनीति का, भारतीय राजनीति में हिंदुत्व की प्रतिस्पर्धा है।
हम्म।
एक बात बहुत साफ तौर पे आप जान लें, कोई भी राजनीतिक पार्टी है वो हिंदू व हिंदुत्व की बात करने लगी है, इसमें तो दो राय नहीं है।
हम्म। जी।
अब संकट यही खड़ा हो जाता है बीजेपी के लिए कि आप हिंदुत्व के साथ क्या दे रहे हैं। अब अरविंद केजरीवाल हिंदू बन के ही चुनाव लड़ रहे हैं, तो आप इनके खिलाफ क्या पोलराइजेशन करेंगे?
हम्म। हम्म।
अब हिंदू बनकर और प्लस ये कर रहे हैं कि बिजली भी देंगे, पानी भी देंगे, वो सब कुछ जो मोहल्ला क्लिनिक भी देंगे, तमाम सुविधाएं वो भी देंगे, तो हिंदू तो वो माइनस कर ही नहीं रहे हैं ना।
हम्म। हम्म।
तो ये यही तो इसके इनके प्लस जा रहा है और बीजेपी के लिए परेशानी का कारण है ये।
हम्म।
बीजेपी क्या चाह रही है कि 2014 के बाद का जो हिंदुत्व है उसको उभार के लाए, और 2014 के पहले का जो हिंदू है वो तो अरविंद केजरीवाल बने ही हुए हैं।
जी। हम्म।
संकट यही है, लड़ाई यही है। और मुझे ये लगता है कि ये जो पूरा नैरेटिव जो चला है दोनों ओर से जो कोशिश हुई, आप एक बात पर गौर कीजिए, अरविंद केजरीवाल का क्या, क्या विज्ञापन है, क्या स्लोगन है?
हम्म।
दिल्ली में तो केजरीवाल, अब तो का ये जो अर्थ है उसको समझने की जरूरत है।
हम्म।
जब लोकसभा का चुनाव का परिणाम आया, उसके बाद दिल्ली में अरविंद केजरीवाल ने कई सभाएं की और कहा कि बड़े बड़ी सरकार के लिए जो वोट देना था तो आपने दे दिया, लेकिन जो दिल्ली की सरकार है उसके बारे में आपको सोचना चाहिए कि आप बिजली को देंगे, पानी को देंगे, स्कूल को देंगे, सड़क को देंगे, किसको वोट देंगे। तो वो लगातार और लगातार जो बीजेपी का जो मतदाता है उसको भी संबोधित कर रहे हैं। वो रेडियो में कह रहे हैं, विज्ञापनों में अपने, कि अगर आप बीजेपी के सदस्य बने रहना चाहते हैं बने रहिए, कार्यकर्ता बने रहना चाहते हैं, लेकिन अंदर से पूछिए, अंतरात्मा से पूछिए कि जो काम हुआ है क्या वो ठीक हुआ है। अगर हुआ है तो हम इसमें दगाबाजी नहीं करेंगे, हम इसमें जो वफादारी है वो निभाएंगे। ये वो प्रचार कर रहे हैं उनके।
और ये कहा भी जा रहा है कि आप भले ही आपको, अगर आपको प्रलोभन दिया जाए, आपको पैसे दिए जाए तो ले लीजिए और आम आदमी पार्टी को वोट दें। सिद्धार्थ साहब, एक चीज मैं यहां पर पूछना चाहता हूं, क्योंकि आपको याद होगा 2014 का लोकसभा चुनाव जिसमें भारतीय जनता पार्टी Narendra Modi ने बार बार पूछा, विपक्ष से पूछा कि आपका नेता कौन है, आप अपने लीडर का चेहरा बताइए, नाम बताइए, विपक्ष नहीं बता पाया। और वही स्थिति दिल्ली में हो रही है। दिल्ली में अरविंद केजरीवाल आम आदमी पार्टी पूछ रही है बीजेपी से कि दिल्ली का मुख्यमंत्री कौन है, बताइए। दिल्ली का आपका मुख्यमंत्री का चेहरा कौन है, बताइए, क्योंकि ये बड़ी कमजोर नब्ज है। क्योंकि देश में जो विज्ञापन आ रहे हैं, अखबारों में विज्ञापन, टीवी में विज्ञापन या तमाम होर्डिंग्स लगे हैं, वो Narendra Modi के लगे हुए हैं। तो Narendra Modi तो मुख्यमंत्री नहीं हो सकते। जो स्ट्रेटेजी 2014 में या 2019 में बीजेपी की थी, वही स्ट्रेटेजी को अरविंद केजरीवाल ने यहां सामने रखा।
देखिए
तो इसमें किसको नफा नुकसान होता आपको दिखाई दे रहा है?
देखिए पहले तो मैं एक बात कहूं कि जो प्रलोभन की राजनीति की बात हो रही है और इन, इनका वोटर उनके वोटर की बात हो रही है, तो बीजेपी ने भी अपने तरफ से सारे, ये कहते हैं ना, सारे दरवाजे खोल दिए हैं।
हम्म
वो भी उनके वोटर को कह रही है जहां झुग्गी वहां मकान, दो रुपये किलो आटा, तो ये बातें भी बीजेपी पहुंचा रही है उनके वोटर्स तक।
जी हम्म
तो ऐसा नहीं कि एक तरफा बीजेपी भी कोई आ, जो आ, वो वो कोई उसकी वो पार्टी लगातार चुनाव जीत रही है, उनके अभी स्ट्रैटेजीज बन रही हैं और इस बात को बखूबी समझते हैं कि अरविंद केजरीवाल का स्ट्रांग होल्ड कहाँ है और उन स्ट्रांग होल्ड्स पर उन्होंने दबाव बनाया है। खास करके ये जो जहाँ झुग्गी
नहीं नहीं, बिल्कुल सिद्धार्थ साहब आप सही बोल रहे हैं, क्योंकि बीजेपी तो माइक्रो लेवल पर चली गई है। बीजेपी तो पॉकेट डिसाइड कर ली है, पॉकेट ढूंढ लिया है कि अगर उत्तराखंड के कुछ जहां पर पॉकेट में लोग रहते हैं वहां उत्तराखंड के सारे नेताओं को, सांसदों को, मंत्रियों को लगा दिया। जहां मध्य प्रदेश के हैं, जहां पर बिहार के लोग हैं, जहां पर पश्चिम बंगाल के हैं, उन्होंने पॉकेट बांट दिए हैं और वहां पर उनके स्थानीय लोगों को, नेताओं को भेज दिया है कि आप जाइए और अपने भावनात्मक तौर पर लोगों को बताइए। बिल्कुल सही कह रहे हैं आप।
नेताओं के भेजने से ज़्यादा, नेताओं को भेजने से ज़्यादा, नेताओं को भेजने से ज़्यादा जो ये जो लोगों को जो डेली लाइफ का रोज रहने का, नेता तो चुनाव में आते हैं जाते हैं, उसके बाद कौन किसको पूछ रहा है।
हम्म।
लेकिन दिल्ली में अगर किसी की झोपड़ी है और उसके उसके जगह पर मकान मिलेगा तो ये सौदा लाखों लाख का हो जाता है, फिर कोई चंद हजार रुपए का नहीं रह जाता है।
हम्म हम्म। हम्म ठीक बोल रहे हैं।
आप इस तरह से इसको कन्वर्जन करके देखिए, बिजली का बिल तो हजारों का है, बीजेपी प्रलोभन लाखों का दे रही है उनको कि जगह अगर मकान आपका हो गया वहां पे तो वह लाखों का हो जाता है।
हम्म हम्म हम्म।
तो यह प्रलोभन है उनके लिए, सबसे बड़ा प्रलोभन ये दे रही है।
मैं
दूसरी बात जो ये है कि अब आ,
मैं इस पे कुछ कहूं एक बार?
हाँ अनिल साहब को, अनिल साहब कुछ बोल रहे हैं आपकी बात पे, सिद्धार्थ साहब सुन लेते हैं।
दूसरी बात जो आपने पूछी, जो चेहरे की बात पूछ, जो
जी
नहीं, मैं ये कह रहा हूं कि देखिए, डेमोक्रेसी में एक बड़ी जो महत्वपूर्ण बात होती है भरोसा।
जब वो बोलते हैं तो मैं तो बीच में नहीं बोलता, मैं चाहूँ तो उनको बीच में बोल सकता हूँ, टोक सकता हूँ मैं।
अरविंद केजरीवाल के साथ प्लस पॉइंट ये हो जा रहा है कि उन्होंने बिजली को मुफ्त करके दिखाया।
जी।
अच्छा, बीजेपी का एग्रेसिव कैंपेन ये चलता कि हम इस बिजली की को जो मुफ्त दे रहे हैं, जितने भी मुफ्त दे रहे हैं, उसको हम स्टैंड करेंगे, उसको हम बनाए रखेंगे, पानी हम मुफ्त देंगे, मिलना मोहल्ला क्लिनिक को और हम विस्तार करेंगे।
देखिए अनिल जी, ऐसा अनिल जी ऐसा है कि ये भरोसा ये भरोसा किया या नहीं किया, नहीं नहीं, अरविंद केजरीवाल पे भरोसा किया या नहीं किया ये तो ग्यारह तारीख को तय होगा ना।
तो मुझे लगता है कि तब आप अगर इसका एग्रेसिव कैंपेन करते तब तो बात समझ में आती। तो भरोसा तो आपने जीता नहीं ना। आप मान लीजिए कि मोदी सरकार को यदि आपने सामने रखा है तो नोटबंदी से दिल्ली के कितने लोग सफर कर रहे हैं?
हम कैसे अभी मान लें कि भरोसा कर रहा है। और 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 मोदी और मोदी का जो स्लोगन है, मोदी मोदी का जो स्लोगन है कि मोदी है तो मुमकिन है, इसको हम कैसे नहीं, इसको रिपोर्ट, इसको वोटर क्यों नहीं मानेगा?
क्या दिल्ली में लोग सफर नहीं कर रहे हैं? बुरी तरह से कर रहे हैं सफर।
अगर वो कह रहा है मोदी है तो मुमकिन है, इसको वोटर क्यों नहीं मानेगा? ये भी तो बात है ना।
भरोसे की बात है ना, भरोसा नहीं जीत पाए है ना, ये नारा भरोसा नहीं जीत पाया है अपना।
वो कह रहा है कि मैंने आपको तीन सौ सत्तर हटाया, नहीं नहीं, भरोसा कैसे नहीं जीता है?
मैं ये कह रहा हूं, ये महत्वपूर्ण बात होती है कि भरोसा जीतना लोगों का।
नहीं नहीं, कहा हम राम मंदिर का राम मंदिर का मुद्दा सुलझाया मैंने, मैंने तीन सौ सत्तर सुलझाया, मैंने CAA सुलझाया, तो मैं ये भी करके दिखाऊंगा, मैं करके तो क्यों ना वोटर को भाई, वोटर
अरे वो तो कोर्ट में सुलझा, उन्होंने क्या सुलझाया? अब वो ये क्या आप कह रहे हैं कि कोर्ट में जाके हमने फैसला लिखवाया, ये तो बात वो नहीं कह रहे हैं।
आप आप तो इतने नाराज क्यों हो रहे हैं, इतने नाराज क्यों हो रहे हैं? मैंने नहीं, मैं तो कह रहा हूं जनता को भरोसा करना है, जनता भरोसा ग्यारह तारीख को बताएगी उसका भरोसा कहाँ है, है ना?
नहीं, नाराज कहां हो रहे हैं हम? अगर आप नहीं सुनिए, अगर आप मेरी बात को पसंद नहीं कर रहे हैं तो मेरे चेहरे पर क्यों जा रहे हैं आप?
भरोसा करेगी जनता या नहीं करेगी? नहीं नहीं, मैं आपकी बात, मैं तो आपको टोक भी नहीं रहा था, टोकना तो आपने शुरू किया है बीच में मेरी बात को, मेरी बात पे टोकना तो आपने शुरू किया, मैं तो टोक भी नहीं रहा था आपको।
<laughs> हद हो गई भाई। आप मेरी बात का जवाब दीजिए, मेरे चेहरे को पढ़ने लग रहे हैं आप।
चलिए सिद्धार्थ साहब, सिद्धार्थ साहब आप बता दीजिए, आपको क्या लगता है, आपको क्या लगता है 2014 की रणनीति, 2019 की रणनीति बीजेपी की, और उसी रणनीति को अपनाया अरविंद केजरीवाल ने, आम आदमी पार्टी ने, कि आपका चेहरा कहां है, मोदी थोड़ी उप मुख्यमंत्री बनेंगे।
अनिल जी, मैं तो बड़ा ध्यान से आपको सुन रहा था, फिर आपकी बात देखिए, ऐसा आप इसको इस तरह, आपको इस तरह से भी देखिए कि देखिए आप एक, एक, एक तरह इस तरह से भी देखिए कि 2015 में जो उनकी रणनीति थी सीएम फेस की, और बड़े ही कामयाब सीएम, मैंने उनके हिसाब से बड़ा करिश्मेटिक सीएम फेस था, जो अरविंद केजरीवाल से कंधे से कंधा मिला के अन्ना आंदोलन में लड़ रही थी Kiran Bedi, she prove to be an absolute failure in the this thing.
जी। हम्म। किरण बेदी, हाँ।
और आज के तारीख में तो रणनीति वाइज उनको ये लगा कि कोई भी चेहरा देखना इनके लिए बहुत सेफ नहीं है इस आदमी के खिलाफ, तो उन्होंने वो चेहरा नहीं दिया। और यही, और अनफॉर्चुनेटली जो मुझे लगता है इनसे ज़्यादा इनके पास तो शायद इस, मतलब कि कोई ऐसा इवॉल्व फेस है भी नहीं। कांग्रेस पार्टी जिसके पास टाइम टेस्टेड लीडर्स हैं, जैसे कि आ, आ, उन्होंने भी कोई चेहरा नहीं दिया।
हम्म।
तो मेरे ख्याल से कहीं से भी ये एक प्रेसिडेंशियल डिबेट जो बीजेपी कराती है प्रेसिडेंशियल डिबेट कि इधर मोदी उधर आप मुकाबला करो बात करो वो उसी चीज को यहां पर नहीं करना चाहते थे कि उस तरह का कोई प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ इलेक्शन में ये चेंज हो जाए, उस तरह की बात ना हो।
हाँ।
ये मैं ये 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 इसके पीछे सोच रही होगी जरूर उनकी जो है सो, और मुझे ऐसा ही लगता है।
जी अनिल साहब, मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि एक तरफ अरविंद केजरीवाल और उनके सामने चूंकि विज्ञापनों में, अखबारों में, होर्डिंग्स में देश के प्रधानमंत्री Narendra Modi, स्वाभाविक तौर पर जैसा कि आम आदमी पार्टी कह रही है कि अमित शाह अगर अगर बीजेपी की सरकार आ गई तो अमित शाह किसी भी अनपढ़ आदमी को मुख्यमंत्री बना देंगे।
जी।
वो एक एक पॉलिटिकल जिसे बोलते हैं ना कि स्मार्टनेस है जो जो पब्लिक के सामने वो रख रहे हैं। लेकिन अब ये तो 11 तारीख को तय होगा कि किसकी सरकार बनेगी, किसके पास सीट तय होगी, लेकिन देश की प्रतिष्ठा, देश के प्रधानमंत्री की प्रतिष्ठा दांव पर लगा देना एक छोटी सी पार्टी और सामान्य से नेता के सामने, तो कुछ ऐसा तो नहीं हो जाएगा जो स्थिति अरविंद केजरीवाल की बनारस में हुई थी वही स्थिति देश के प्रधानमंत्री Narendra Modi की दिल्ली में हो जाएगी?
जी जी, ये बहुत संभव है। देखिए, हमारे देश में तो ये ट्रेडिशन रहा है कि छोटे छोटे राज्यों के जो वहां चुनाव होते रहे हैं वहां Prime Minister कंपेन भी करने नहीं जाते थे।
हम्म जी।
बहुत ही ये मतलब अपवाद अपवादजनक घटना आपको सुनने या देखने को मिल सकती है। लेकिन आप मान लीजिए कि एक उस चुनाव में केवल और केवल अगर आप Prime Minister के चेहरे को रख रहे हैं तो ये तो मुझे लगता है कि आपके पास, बीजेपी के पास लीडरशिप नहीं। अच्छा, ये आपकी अगर पॉलिसी होती कि हम चेहरा सामने रखकर, राज्य के मुख्यमंत्री का चेहरा सामने रख के चुनाव नहीं लड़ेंगे तो बात समझ में आती। अभी आप झारखंड में आपने रघुवर दास को घोषित किया था, अभी बिहार विधानसभा का चुनाव अभी बाकी है बहुत लंबा, लेकिन अभी देश के आदरणीय गिरी
हाँ। हम्म
के नेतृत्व में ही ये चुनाव लड़ा जाएगा। देवेंद्र फडणवीस को आपने पहले ही मुख्यमंत्री घोषित कर दिया था। तो मेरा कहना है कि जब आपकी ये नीति है कि
जी।
चाहिए थी, ऐसा नहीं कि उत्तर प्रदेश का चुनाव लड़ेंगे आप केशव प्रसाद मौर्य को चेहरा सामने रखकर और बना देंगे Yogi Adityanath को चीफ मिनिस्टर, तो ये तो बात ठीक नहीं मुझे लगती है कि भारतीय लोकतंत्र के लिए अच्छी बात है ये। तो ये ये मुझे ये लगता है कि बीजेपी का संकट राज्य दर राज्य अलग अलग संकट होता है और उसको तरह तरह से वो टैकल करने की कोशिश करते हैं।
जी।
दिल्ली में इस बार, जिस पिछली बार हर्षवर्धन जी को किया था, उसके बाद किरण बेदी जी को किया, लगातार ये 21 साल से ये सत्ता में नहीं है और लगातार ये कोशिश करके कि हम किसी का चेहरा सामने रख के और चुनाव जीते, लेकिन वो चुनाव नहीं जीत पा रहे हैं।
जी।
लगातार और लगातार उनका ग्राफ नीचे ही जा रहा है। इस बार अब वो पूर्वांचल का कार्ड खेल के मनोज तिवारी और भोजपुरी गाने और भोजपुरी फिल्मों के आकर्षण को सामने रख के अब वो चाहते हैं कि हम चुनाव में बाजी मार सकते हैं। तो मुझे लगता है कि भारतीय दिल्ली का मतदाता थोड़ा मैच्योर तो हुआ है। अब वो केवल नगर निगम के चुनाव में ही वोट नहीं डालता है, उसकी अपने राज्य की, अपने राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र का वो का मतदाता है और वो मैच्योर हुआ है और वो मैच्योरिटी का परिचय कल भी।
बिल्कुल बिल्कुल सही बात है। वो मैच्योर हुआ है और उस हिसाब से समझता भी है, क्योंकि वो समझता है जब एमसीडी के चुनाव आते हैं तो वो सिर्फ बीजेपी को जिताता है, जब देश का चुनाव आते हैं तो वो बीजेपी को जिताकर Narendra Modi को सत्ता में पहुंचाता है, और जब वो राज्यों के चुनाव की तरफ देखता है तो फिर वो कहीं ना कहीं बीजेपी से छिटकता हुआ दिखाई दे रहा है। मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, राजस्थान, झारखंड, महाराष्ट्र, पंजाब, तमाम ऐसे इसके उदाहरण हैं। सिद्धार्थ साहब, एक अंतिम सवाल आपसे है। एमसीडी में बीजेपी और जब देश का चुनाव आते हैं तो जनता मानती है, दिल्ली की क्या पूरे देश की जनता मानती है, क्योंकि जहां जहां कांग्रेस की सरकारें वहां भी बंपर सांसद चुन कर आए हैं उन राज्यों से Narendra Modi के समर्थन में, तो वो मानते हैं कि देश के लिए Narendra Modi है।
मैं
अब दिल्ली का विधानसभा चुनाव है, एमसीडी बीजेपी और सातों सांसद बीजेपी, लेकिन यहां 21 साल से बीजेपी भटक रही है।
देख
क्या इस बार अमित शाह की बात पर, देश के प्रधानमंत्री की बात पर कोई भरोसा करेगा कि ऊपर भी सरकार और राज्य में भी आपकी सरकार, कोई लड़ाई झगड़ा नहीं, कोई पूर्ण राज्य का मुद्दा नहीं, जो आप कहेंगे वो होगा?
देखिए, दिल्ली के जो आपने जो बातें बताई, ये समीकरण इलेक्शंस में क्यों चेंज होते हैं, एमसीडी के चुनाव में या इसमें चुनाव में क्यों चेंज होते हैं? बीजेपी का एक वोट कांस्टेंट वोट है दिल्ली में, 32 परसेंट से 36 परसेंट डिवीजन खराब होता है तो 32 परसेंट, बढ़ता है तो 36 percent.
जी।
Excepting last Lok Sabha election, जबकि उसका वोट शेयर 55-56 परसेंट चला गया कांग्रेस और आम आदमी पार्टी के वोट को मिला करके, इन दोनों के वोट को मिला करके 42 परसेंट वोट आया था इन दोनों पार्टियों को, और भाजपा को छप्पन परसेंट वोट आया था। अन्यथा भाजपा दिल्ली में 32 से 36 परसेंट के बीच में रहती है। और लास्ट टाइम जब भाजपा को इतना वोट आया था वो था सैंतालीस परसेंट वोट उन्नीस सौ तिरानवे के इलेक्शन में, जो कि राम मंदिर, मंदिर मूवमेंट के ठीक बाद हुआ था। तो ये तो बड़े आश्चर्य की बात लोगों को ये हुई कि इतना वोट भाजपा को कैसे आ गया, छप्पन परसेंट वोट ला, लास्ट लोकसभा इलेक्शंस के अंदर, क्योंकि भाजपा जब उन दो हज़ार उन्नीस सौ अंठानवे में और उन्नीस सौ निन्यानवे में जब वो सातों के साथ एमपी के सीट जीती थी, तब भी उसको इतना वोट नहीं आया था। तो ये बात समझने वाली बात है। और ये जो तो ये और जब ये जो एमसीडीज में कांग्रेस आती, कभी भाजपा आती, कब और जब लास्ट टाइम जब भाजपा जीती तो उस समय यही हुआ, डिवीजन ऑफ वोट हुआ, बाईस चौबीस परसेंट कांग्रेस को, बाईस परसेंट आम आदमी पार्टी को और चौंतीस से छत्तीस परसेंट भाजपा को, तो डिवीजन ऑफ वोट पे भाजपा जीतती गई। अब इस चुनाव के अंदर भी यही देखने वाली बात होगी कि क्या कांग्रेस, और लास्ट टाइम जब आम आदमी पार्टी जीती इतने भारी मतों से, उस समय कांग्रेस बिल्कुल सिफर हो गई थी उस उस चुनाव के अंदर। उसके बाद से कांग्रेस ने लगातार अपने पोजीशन को इम्प्रूव किया है। नौ परसेंट से वो उसमें वो एमसीडी के चुनाव में 22 परसेंट पहुंची और उसके बाद लोकसभा चुनाव में 24 परसेंट पहुंची। तो कांग्रेस को फिर से सिफर होना पड़ेगा इस चुनाव के अंदर, जो कि आम आदमी पार्टी को अगर बहुत बड़े प्रचंड बहुमत की ओर जाना है तो।
जी।
इस बात को बड़ी समझने की जरूरत है। मुद्दे, कैंपेन, ये चीजें सब अपनी जगह बिल्कुल ठीक है, लेकिन एक बड़ा सॉलिड वोट बैंक पार्टियों का होता है जिस पे पार्टी डिपेंड करती है। और एक खास बात जो कि 2015 के चुनाव और इस बार के चुनाव में आम आदमी के कैंपेन में डिफरेंट है कि 2015 का चुनाव को का पूरा कैंपेन आम आदमी पार्टी का वॉलंटरी ऑर्गेनाइजेशंस और वॉलंटियर्स ने रन किया था, और इस बार का चुनाव एक कॉमर्शियल आइडेंटिटी आई पैक प्रशांत किशोर की कंपनी रन कर रही है। तो ये ट्राइबल रहा है आम आदमी पार्टी का वॉलंटियर कैंपेन।
चलिए, लेकिन इन सब के बीच बिल्कुल सही है कि आम आदमी पार्टी एक राजनीतिक पार्टी और राजनीतिक कार्यकर्ताओं के पार्टी के तौर पर चुनाव लड़ रही है, लेकिन दिल्ली बहुत शांत है, बहुत करीब से देख रही है, क्योंकि इस उठापटक में उसने तमाम ऐसे मुद्दों को देखा है जो राष्ट्रीय मुद्दे हैं, तमाम ऐसे मुद्दे जो सांप्रदायिक सद्भाव से जुड़े हुए हैं, तमाम ऐसे मुद्दे जो बेसिकली ज़रूरतमंद आदमी की मूलभूत सुविधाओं से जुड़े हुए हैं। इसलिए कल वोटिंग होगी और कल दिल्ली का मतदाता वोट करेगा, और जब दिल्ली का मतदाता वोट करेगा तो वो आने वाले समय में देश की राजनीतिक दशा और दिशा को भी तय करेगा। बहुत बहुत शुक्रिया अनिल साहब का, शुक्रिया सिद्धार्थ जी का जो हमारे साथ इस पूरी चर्चा में बने रहे। फिलहाल एडिटर्स चॉइस में मनोज मनु के साथ इतना ही। बाकी खबरों के लिए आप चलते रहिए सहारा समय के साथ। सहारा।